नमस्कार। ek mulakat कार्यक्रम में आप सभी दर्शकों का हार्दिक स्वागत, अभिनंदन। हर बार की तरह एक नए मेहमान के साथ हम इस मंच पर आपके सम्मुख उपस्थित हुए हैं मित्रों, और आज हैं हमारे साथ श्रीमती लेख़ना सिंह जी, जो कि एक्टर हैं, राइटर हैं, डायरेक्टर हैं, प्रोड्यूसर हैं, फिल्म मेकर हैं, बहुमुखी प्रतिभा की धनी हैं आप। स्कूल्स, कॉलेजेस या मीडिया के जो अलग-अलग क्षेत्र हैं उसमें बहुत ही सक्रिय हैं ताकि वहाँ पे भी मूल्यों को स्थापित किया जा सके। साथ ही साथ अपने जीवन में न केवल स्वयं आगे बढ़ने पर आप विश्वास रखती हैं, लेकिन सबको आगे बढ़ाने पर विश्वास रखती हैं। आपने बहुत सारे लोगों को एक्टिंग के फील्ड में भी आगे से आगे बढ़ाया है, उनका मार्गदर्शन किया है। बहुत सारे अवार्ड्स, बहुत सारे सर्टिफिकेट आपकी झोली में हैं। आप इन्हें देखेंगे तो आप स्वयं समझ जाएंगे कि इन्हें आप देखते भी हैं, जानते भी हैं, आपके परिवार के एक सदस्य की तरह हैं। तो आइए अभिनंदन करते हैं लेखना जी का। बहुत बहुत स्वागत और अभिनंदन।
बहुत बहुत धन्यवाद। आपने इतनी सारी बातें कह दी मेरे बारे में कि मुझे लग रहा है कि मैं कैसे संभालूंगी इन सबको और कैसे आपकी बातों पे खरी उतर पाऊंगी।
<laughs> मुझे लग रहा है मैंने बहुत कम बोला आपके बारे में।
अरे बिल्कुल ऐसी बात नहीं है।
<laughs> पहला प्रश्न तो यही लेखना जी कि इतनी सारी चीजें एक साथ आप कैसे कर लेती हैं?
हाँ जी। ऐसा कुछ भी नहीं है, ये सब ईश्वर की कृपा है। आ, बचपन से ब्लेसिंग के रूप में मिली है, तो कला को सहेज पाए हैं और कुछ पेरेंट्स का आशीर्वाद भी मिला है, तो उसी अंडर ट्रेनिंग में रहे हैं और फिर ईश्वर की कृपा बनती चली गई, तो एक के बाद एक के बाद ये एजुकेशन पूरा होते गया, उसमें इज्जत अफजाई भी मिली और उसके बाद लाइफ बैलेंस हो गई। तो ईश्वर की कृपा ही है, कुल मिला के ये सिर्फ ईश्वर की कृपा है, तभी ये सब पॉसिबल हो पाता है।
जी, ये तो आपकी विनम्रता है कि सचमुच ईश्वर ही सब कुछ करा रहे हैं, लेकिन हाँ, व्यक्ति को, बंदे को भी तो कुछ करना ही होता है, कराने वाले तो वो हैं ही। तो परिवार का माहौल ही लेखना जी ऐसा था कि अ, आपको इस फील्ड में, जो आर्ट का फील्ड है, उस क्षेत्र में आगे बढ़ने में मदद मिली, या फिर एक रुचि थी कि मैं इस क्षेत्र में कुछ करूं?
नहीं, अ, रुचि होने से कुछ नहीं होता है। ये तो बोला जाए तो परिवार का ब्लेसिंग्स ही मुझे मिला है। अगर मेरे परिवार फादर मदर सपोर्ट नहीं कर पाते तो मैं इतना आगे नहीं बढ़ पाती इस फील्ड में।
जी।
उनकी ब्लेसिंग्स है। चाह तो हर बच्चे की होती है, लेकिन सपोर्ट करने वाले पेरेंट्स होते हैं, तो पेरेंट्स का सपोर्ट मुझे मिला है।
<chuckles> जी, जी। कई बार कुछ पेरेंट्स ऐसे होते हैं कि हाँ, बच्चों के लिए बड़े ही वो होते हैं कि नहीं बच्चे को यही करना है, यही करना है। उन पेरेंट्स के लिए कुछ कहेंगे फिर?
बिल्कुल बोलना चाहूँगी मैं तो अभी अ, टीचिंग करती हूँ, teaching in a sense acting का इंस्ट्रक्शन देती हूँ, उन लोग को ट्रेनिंग देती हूँ।
जी।
तो मैं सबसे पहले उनको यही बोलती हूँ कि देखिए, बच्चों को आप नहीं सपोर्ट करेंगे तो कौन सपोर्ट करेगा? आप उनको प्रेशर बनाते हैं कि आप डॉक्टर बनो, इंजीनियर बनो या फिर जो भी जैसा आप चाहते हैं वैसा चाहते हैं। लेकिन आप ये भी तो सोचो कि ये वो बच्चा भी एक ईश्वर की देन लेके जन्म लिया है, उसमें कला है, तो अगर आप नहीं सपोर्ट करेंगे तो कौन करेगा? तो आपको एज़ अ पेरेंट सपोर्ट करना चाहिए।
हुँ।
I always request to parents कि प्लीज़ आप उनको सपोर्ट करिए, तो उनकी कला को वो बाहर निकाल पाएँगे।
हुँ, हुँ, हुँ।
क्योंकि इन चीज़ों को मैं समझती हूँ बहुत अच्छे तरीके से, मैंने फ़ील किया है। बहुत बड़ी बात तो नहीं कहूँगी, लेकिन अ, मेरी जर्नी जो रही है एक बहुत छोटे से शहर से रही है। हम बिलॉन्ग करते हैं छत्तीसगढ़ से, बिलासपुर से, और मेरी जर्नी रही है बॉम्बे, दिल्ली, पंजाब, ये सारा मेरा एजुकेशन रहा है।
हुँ।
तो वो तो बहुत पॉसिबल ही नहीं था। और ये टाइम है अराउंड 98, 96, 2000 की बात है। तो ये पीरियड में अगर किसी लड़की का बाहर जाना और उसे सपोर्ट करना तो विदाउट पेरेंट्स ही पॉसिबल नहीं है। कितनी भी मुझ में कला है, लेकिन अगर मेरा पेरेंट्स का आशीर्वाद और सपोर्ट रहा है तभी मैं कर पाई हूँ।
हुँ। हुँ।
तो इतनी लंबी मैंने जर्नी क्रॉस की है, तो आज तो बहुत आधुनिक युग है।
हुँ, हुँ।
तो आज के युग में भी अगर पेरेंट्स ये सोच रखेंगे कि नहीं नहीं ये सब करके तुम आगे क्या करोगे, तो फिर ये गलत है।
हाँ, हाँ।
उसके टैलेंट को प्रमोट करना चाहिए, सपोर्ट करना चाहिए, तब वो बच्चा पता नहीं कहाँ से कहाँ पहुँच जाए।
जी, जी। बिल्कुल, बिल्कुल। ये इसकी परख रख के उनकी मदद करना बहुत-बहुत ज़रूरी है।
बिल्कुल।
कई बार एक डर रहता है कि आज समाज में बहुत सारी चीज़ें देखते हैं, सुनते हैं तो लगता है कि कहीं बच्चे गलत रास्ते पे ना निकल जाएँ या कहीं कुछ और गलत ना हो जाए, तो एक कहीं न कहीं ये भय पेरेंट्स के मन में रहता है, ऐसा नहीं लगता? ख़ास करके जैसे मुंबई आदि की बात आती है या हम फ़िल्म इंडस्ट्री से जुड़ना चाहते हैं, वहाँ जाना चाहते हैं, तो ये वाली जब बात आती है तब भी कहीं न कहीं मन में एक भाव की बहुत स्ट्रगल, बहुत परेशानियाँ हैं।
मैं ऐसा नहीं, किसी नहीं, मैं समझ रही हूँ आपकी बात, तो किसी हद तक तो ये सही है, लेकिन फिर भी हम ये भी तो वो न देख रहे हैं ना कि कितना समाज मॉडर्नाइज़ हो रहा है और हम आज किस युग में रह रहे हैं।
हुँ।
पिछला युग तो नहीं है, है ना कि उसमें कंज़र्वेटिव माइंड था।
हुँ।
अभी तो थोड़ा-सा मॉडर्नाइज़ हो चुका है। तो हम अगर उनको नहीं सपोर्ट करेंगे या आगे बढ़ने के लिए, तो वो आत्मनिर्भर कैसे बनेंगे?
वो भी तो ज़रूरी है ना। तो इसलिए हमें उन्हें सपोर्ट करना चाहिए जो वो करना चाहते हैं।
जी।
जब तक गिरेंगे नहीं तब तक उठेंगे कैसे, सीखेंगे कैसे?
<laughs> ये बात भी आपकी सही है कि व्यक्ति अपने अनुभव से ही सीखता है। लाइफ में आपके भी इतनी लंबी यात्रा रही है, चल रही है। अ, उतार-चढ़ाव तो के बहुत आए होंगे, तो कई बार व्यक्ति जब उतार-चढ़ाव के दौर से गुज़रता है, परेशानियों के दौर से गुज़रता है, असफलताओं के दौर से गुज़रता है, तो सँभल नहीं पाता, लड़खड़ाने लगता है, निराशा आने लगती है। आपने ऐसे दौर में क्या किया?
मैं ये कहूँगी कि शुरू से ना एक आस्था रही है, मेरा एक बिलीफ और फेथ रहा है ईश्वर के प्रति।
हाँ।
तो मैं जब भी ऐसी परिस्थितियों में गुजरी हूँ और जब अपने आप को ऐसा महसूस किया है कि मैं डिलेमा में हूँ, कंफ्यूज हो रही हूँ, कोई डिसीज़न नहीं ले पा रही हूँ, है ना? तो कहीं ना कहीं ये भी कहेंगे कि थोड़ा-सा एजुकेशन भी मायने रखता है, है ना? तो मेरे अ, परिवार ने मुझे बहुत अच्छा एजुकेशन दिया है और परिस्थितियाँ भी, एनवायरनमेंट भी मायने रखती हैं। तो हमें परिस्थितियों के साथ तो वैसा बॉर्न एंड बॉटअप मिला है। तो ये सिचुएशन आई है तो ईश्वर पे फेथ करके छोड़ दिया है और एक विश्वास रखा है कि वो संभाल लेंगे।
हुँ।
तो वो चीज़ हुई है और ईश्वर ने संभाल लिया है और बहुत अच्छे से दिशा निर्देश और मार्गदर्शन किया कि हमें टूटने और गिरने नहीं दिया, संभाल लिया जब जब टूटे हैं तब तब।
<laughs> जी। जी, जी। बहुत अच्छी बात है, आपने प्रारंभ में भी ईश्वर की बात कही थी और अब भी आप वहीं आए कि नहीं ईश्वर को सब कुछ दे दिया तो उन्होंने सँभाल लिया।
हम्म, हम्म,
किस रूप में आप ईश्वर को मानती हैं? कैसे उनके साथ को अनुभव करती हैं? क्योंकि ये बड़ा महत्वपूर्ण है कि यदि आप उन पर विश्वास रखते हैं, तो एक प्रकार से यदि वो अनुभूति आपके पास है कि सचमुच वो मदद करते हैं, साथ हैं और उन्हें दे दिया जाए तो आप सब कुछ हल्के हो जाते हैं। जब तक ये अनुभूति नहीं होती तब तक ये विश्वास आस्था भी तो नहीं बनता।
बिल्कुल।
आपकी अनुभूति क्या है?
I believe कि ये यूनिवर्स है, ब्रह्मांड है बहुत बड़ा, तो कहीं ना कहीं कुछ एनर्जीज और पावर्स होती हैं, है ना, जो ज़रूरी नहीं है कि ईश्वर अ, मूर्ति रूप में दिखे या किसी पत्थर रूप में दिखे या ऐसा ज़रूरी नहीं है। There are powers, but that powers is supreme power and positive energy.
हुँ।
आप उसको गलत चीज़ों से हासिल नहीं कर सकते हैं। तो वो पॉजिटिविटी अगर आप रखते हैं ना, अगर वो आप अच्छाई और सच्चाई के साथ चलते हैं ना, तो एक बात कही जाती है कि देर से ही सही पर सत्य की विजय होती है। तो आप जब सत्यता से चलते हैं तो वो पावर आके आपको सपोर्ट करती है। और अगर मैं बोलूँ कि अभी यहाँ पे आई हूँ, एक मन में विश्वास तो था, मैं बहुत समय से, मैं ब्रह्मा कुमारी, ब्रह्मा कुमारी से बहुत जुड़ी नहीं हूँ, बहुत तरीके, लेकिन अभी आप बोलेंगे कि कैसे आप उसको प्रमाणित करेंगे, तो मैं बोलूँगी कि अभी अगर मैं यहाँ पे हूँ और आज बैठी हूँ और बाबा की कृपा बनी हुई है, तो ये सबूत है, ये प्रमाण है कि मैं गॉडली वर्ल्ड में हूँ और वो मुझे इस लायक समझ रहे हैं कि मुझे इंटरव्यू के लिए यहाँ बिठा रहे हैं।
हुँ। <laughs> जी, जी।
तो really it's like we are blessed and it's miracle only, क्योंकि हम अपनी दुनिया में कुछ भी होंगे, लेकिन ईश्वर बुला के अगर हमारा परिचय ले और सम्मान करें और इंटरव्यू, तो इट्स लाइक क्या कहें, तो ये प्रमाण है
hmm. Right, right. सम्मान कर रहे हैं। <laughs> बिल्कुल, बिल्कुल, बहुत सुंदर। तो चलिए आपने ज़िक्र कर ही दिया है तो मैं यहीं आना चाहूँगा। कैसे अ, आने की ब-, जो बात बनी वो बनी यहाँ, क्योंकि एक सुंदर सा मंच है brahmakumaris का हेडक्वार्टर्स का आध्यात्मिक मंच, तो यहाँ आने का किस प्रकार का आपका बन पाया?
कि इट्स ब्लेसिंग ओनली। सोचा ही नहीं था, कभी ऐसी कल्पना नहीं की थी, बस मन में सुनती थी brahmakumaris इसको थोड़ा सा जानती हूँ अंदर से, जो मुरलीज रहती है और बाकी सारी चीज़ें हैं तो सुनते हैं, लेकिन अ, मधुबन के बारे में भी सुना था और माउंट आबू के बारे में, लेकिन ऐसी फीलिंग ये पता नहीं था कि कभी ऐसा साक्षात्कार और इस तरीके से ये ब्लेसिंग्स मिल जाएंगी।
हम्म।
तो मन में था पता नहीं कभी जा पाएंगे कि नहीं, एक बार जाना है, एक बार देखना है, ये वाली फीलिंग हमेशा आती थी।
जी।
बोलते हैं बहुत कुछ वहाँ के बारे में, सुनते हैं बहुत कुछ वहाँ के बारे में, तो वो अनुभव की प्राप्ति होनी चाहिए, ऐसे मन में ये था। लेकिन अचानक ही मैं थैंक्स कहना चाहूँगी अगेन हमारे बोरीवली सेंटर से अम, दिव्या बहन हैं जो मेन हेड हैं, इंचार्ज हैं। देन उसके बाद हमारी अ, संगीता बहन हैं, उनको जो असिस्ट करती हैं, और अभी जो हमें लेके आई हैं हर्षा बहन, वो उन्होंने तो हमारी केयर एक परिवार से बढ़कर की है यहाँ पे।
जी, जी। <laughs>
तो उन्होंने एक मौका अपॉर्चुनिटी दिया, उन्होंने हमें बुलाया था वहाँ पे as a guest of honour, और बच्चों के काफ़ी 500 बच्चे थे इंडस्ट्री से और बाहर से रिलेटेड, तो वहाँ पे एक वर्कशॉप करनी थी एक्टिंग से रिलेटेड, तो उन्होंने मुझे इनवाइट किया, तो आई जस्ट वेंट देयर और आई स्पोक।
हम्म।
और उसके बाद उन्होंने मुझे बोला कि लेखना बहन आपको जाना है वहाँ पे।
हम्म, हम्म।
तो मैंने कहा ये क्या बात हुई, मतलब सोच और कल्पना सिर्फ रखी कि कभी जाएंगे और ये अचानक ऐसा।
<laughs>
फिर मैंने कहा किस सिलसिले में जाना है, तो उन्होंने बोला कि एक बहुत बड़ा कल्चरल मीट होने वाला है नेशनल लेवल पे, जहाँ देश से अलग-अलग राज्यों से लोग आते हैं, तो आप वहाँ पे जाइए और कुछ अनुभव कीजिए। तो मुझे तो पता नहीं था, ये फर्स्ट टाइम है कि यहाँ पे होने क्या वाला है, तो आई थॉट कि चलो एक बार जाते हैं देखते हैं। लेकिन यहाँ आने के बाद तो पता चला, जो मुरली में हम थोड़ी-थोड़ी बातें सुनते थे कि बाबा का बनाया हुआ एक वर्ल्ड होगा और स्वर्णिम युग होगा। कुछ कुछ बाबा ऐसे बातें कहते हैं मुरली में, स्वर्णिम युग होगा और इस सतयुग की तरीके से राज्य होगा। तो यहाँ आके तो महसूस हुआ कि ये हम पृथ्वी पे नहीं रह रहे हैं, ये हम स्वर्ग में आ गए हैं। मतलब इतना प्यारा वातावरण, इतने सादगी भरे लोग और इतना प्रेम व्यवहार, ऐसा लगा कि मतलब कहाँ पहुंच गए हैं, कहीं मैं सपना तो नहीं देख रही हूँ, सच में हेवन में आ गई हूँ, ये वाली फीलिंग हुई है मुझे पांच दिनों से।
<laughs> जी, जी।
मैं उसे तो शब्दों में बयान करना बहुत मुश्किल है, लेकिन फिर भी मैं आप डीपली जाएंगे तो मैं बताऊंगी कि हमने क्या-क्या सीखा है।
<laughs> जी। जी, जी, ज़रूर, ज़रूर। तो उसी पे मैं आने वाला था कि हमने क्या यहाँ पाया, क्योंकि स्वर्ग की अनुभूति जो आपने की है तो ज़रूर कुछ सुना होगा, कुछ पाया होगा, तभी ये चीज़ें हमारे अनुभव पे आ रही हैं।
जी।
तो क्या सिखाया गया वैसे आप लोगों को इन 3-4 दिनों के शिविर में?
सबसे पहले यहाँ आई तो पता चला कि एज अ कल्चरल आर्टिस्ट हम यहाँ पे आए हैं।
जी।
तो वी फेल्ट प्राउड कि अरे एक आर्टिस्ट के रूप में सम्मानित करने के लिए बुलाया गया ये। देन वो एक आर्टिस्ट का जो इमोशंस रहते हैं ना, वो जागता है। देन वो फीलिंग आती है कि मतलब हम आर्टिस्ट हैं इसलिए बुलाया गया है, मतलब कहीं ना कहीं अहंकार बोला जाए तो वो फीलिंग आने लगी। और उसके बाद जैसे ही पहला दिन गुजरा तो बोले कि आपको 4 बजे उठना है और सुबह आना है ब्रह्मा मुहूर्त में। तो हमने कहा कि ठीक है। अब चूंकि पहले दिन ट्रैवल करके आए थे, एनर्जी थी नहीं, फिर भी ऐसे, लेकिन अलार्म लगाया और नहीं, जब जिस चीज़ के लिए आए हैं तो भाई उसकी अनुभूति तो होनी चाहिए ना। सडनली 4 बजे उठ गए, वो फीलिंग मिली, पहुंच गए। और उसके बाद तो ऐसे लगा कि बस पूछिए मत, इतना वो पीसफुल जोन में जाके उसके बाद कंटिन्यूस क्लासेस शुरू हो गई। आ, हमारी ज्ञान की क्लासेस जिसमें राजयोग का पहला पाठ, और ये तब समझ में पहले पाठ में ही, पहले दिन में ही आ गया। 9 बजे 10 बजे वो क्लास खत्म हुई, 7:30 से 9 बजे 8:30 बजे। उसमें ये लग गया कि भैया हम तो समझ के आए थे अपने आप को आर्टिस्ट, और पहले दिन हम, हम आर्टिस्ट वार्टिस्ट नहीं, ये अहंकार को यहाँ पे छोड़ो, हम आत्मा हैं, हम परम धाम में आए हैं, हम वो तो बाबा की ब्लेसिंग्स है, and we are blessed child, हम चुने गए हैं बाबा के द्वारा।
<laughs> जी। हुँ, हुँ। जी।
तो कहीं ना कहीं बाबा कुछ ना कुछ चाहते हैं, तो ये अहंकार से बाहर निकलो और अब ये अहंकार में नहीं जीना है, मैं मेरा सब त्यागो, अब हमको क्या रहना है, आत्मा।
हुँ, हुँ।
और ये बॉडी कॉन्शियसनेस यहाँ से साइड करो और अब निकालो अपना देही अभिमानी बनने का ज्ञान। और वो जो पहला ज्ञान मिला जिसमें माइंड, इंटेलेक्ट और संस्कार,
वाह! जी। हुँ, हुँ।
तो इतनी क्लैरिटी के साथ मतलब वो ज्ञान पढ़ाया गया और एक के बाद ये सेशन चलते रहे राजयोग के 4 दिन 5 दिन।
जी, जी।
तो मुझे ऐसा लगा कि ये 4 दिन तो हमने 4 जन्म से भी बढ़ के जी लिए।
हुँ, हुँ, हुँ।
लेकिन हाँ, ये कहूँगी इस ज्ञान को सिर्फ सुना है, अभी इसे उतारना शुरू करना है, इम्प्लीमेंट शुरू करना है, तब तो हम बाबा के बच्चे बनेंगे।
जी। अब इसे इम्प्लीमेंट करना है। <chuckles> बहुत ज़रूरी है। <chuckles> जी, जी। क्या ऐसा लगा कि सचमुच ये ज्ञान आज के जीवन के लिए, हमारे लिए भी चाहे हम अ, कलाकार हैं, चाहे अन्य लोग जो समाज के अलग-अलग क्षेत्रों में हैं, आज इसी ज्ञान की आवश्यकता है तभी व्यक्ति अपने जीवन में जिन अहम भाव को पाल करके जी रहा है या जिस मिथ्या में जी रहा है, वहाँ से बाहर निकल के सत्य में आ सकता है, जी सकता है।
बाबा ने हम्म, हम्म, बिल्कुल, बहुत ज़रूरी है। हम लोग इस माया मोह की दुनिया में रह रहे हैं, हमें पता ही नहीं है कि क्या, और इतना स्ट्रेसफुल लाइफ है, इतनी एक्सपेक्टेशंस है लाइफ में, हर रोज कुछ ना कुछ ऐसी चीजें आ जाती हैं जो एक मन में क्लिक देती हैं और अपने को लगता है नहीं नहीं अब ये करना है। मतलब फिर मैं वही करूँगी, कहूँगी कि ज्ञान में जो हमने सीखा कि थॉट्स मिलते हैं हमें, बहुत सारे संकल्प आते जाते हैं। अब जब ज्ञान सीखा है तो पता चला कि भाई ये तो थॉट्स भी कई प्रकार के होते हैं, नेसेसरी, अननेसेसरी, वेस्टेज।
हुँ, हुँ। <chuckles>
अब इसको आपको कंट्रोल करना है, तो कैसे कंट्रोल करोगे?
हाँ।
मेडिटेट करके करना पड़ेगा। अब जब मेडिटेट करना शुरू किया तो पता चला कि इसमें तो क्या शांति है, तो घर की तो याद ही नहीं आती है, वो महसूस ही नहीं होता है।
हुँ।
तो मैं तो सभी को ये कहना चाहूंगी, एक बार महसूस करो, इसे फील करो, फिर आपको पता चलेगा कि आप कौन सी दुनिया में रह रहे हो।
हुँ।
उसकी जरूरत ही नहीं है, असली दुनिया तो यही है।
<chuckles> तो यहाँ से जाने के बाद आपके जो स्टूडेंट्स हैं, आप जिन्हें सिखाती हैं, पढ़ाती हैं, आपके और भी सगे-संबंधी हैं, क्या उन्हें भी ये सुंदर बातें और ज्ञान देंगे कि जीवन क्या है, हमने देखा और सुना, समझा है, अब आप भी इस चीज़ का अनुभव करें?
हम्म,
<chuckles>
बिल्कुल मेरा प्रयास रहेगा इसके लिए। और अभी तक मुझे लगता है कि मैं उस लायक नहीं बनी। पहले तो मैं खुद पे इम्प्लीमेंट करूंगी।
<chuckles>
स्वपरिवर्तन जरूरी है, तभी विश्व परिवर्तन कर पाएंगे। और वो प्रैक्टिसेस पहले मैं अपने पे लागू करूंगी, और जब मुझे लगता है कि मैं परिपक्व हो गई, क्योंकि ज्ञान देना बहुत आसान है, हम लोगों को बोलते हैं लेकिन लोग आज की दुनिया में सुनना नहीं चाहते, वो आपको देखते हैं पहले आप क्या हो।
राइट। जी। हुँ, हुँ।
और उसके बाद वो अनुसरण करते हैं।
जी।
तो पहले मुझे अपने आप को चेंज करना पड़ेगा, मैं समझती हूँ, और उसके बाद फिर हम दुनिया को चेंज कर पाएंगे। और अच्छाई के लिए मैं बिल्कुल कोशिश करूँगी, और उन बच्चों के साथ भी और लोगों के साथ भी जितना मैं कर पाऊँगी वो मैं ज़रूर कोशिश करूँगी, क्योंकि इट्स अमेजिंग ये जो दुनिया है अध्यात्म की और जो बाबा का ज्ञान है वो सच में सब तक के पहुँचना चाहिए।
जी।
तो हम लोग तो एक आर्टिस्ट हैं, शायद हम मीडियम ऑफ कम्युनिकेशन हो सकते हैं कि लोग हमारी बातों को सुनें।
बिल्कुल, बिल्कुल। आप लोगों का विषय भी यही रखा गया था कि उत्कृष्ट समाज की स्थापना में कलाकारों का योगदान, मेरा योगदान। तो आप किस प्रकार का योगदान देना चाहेंगे और सबको क्या कहना चाहेंगे कि वो किस प्रकार का योगदान एक उत्कृष्ट समाज की स्थापना में दे सकते हैं?
बहुत अच्छा विषय था जो ये रखा गया था कि भाई उत्कृष्ट समाज में तो हम लोग एक आर्टिस्ट हैं, है ना, तो हम जब किसी को कोई बातें कहते हैं ना तो हमसे लोग बहुत ज़्यादा इम्पैक्टफुल होते हैं और इन्फ्लुएंस होते हैं।
जी। हुँ, बिल्कुल।
उनको ऐसा लगता है कि नहीं ये जो कह रहा है ना, क्योंकि टीवी मीडिया इंडस्ट्री ऐसी लाइफ है और वही तो बताया जाता है, जो जिनको डायरेक्ट नहीं बोल पाते ना उनको उस माध्यम से कहवाया जाता है।
हुँ।
तो हम आर्टिस्ट हैं, तो हम अगर अपनी बातों को अच्छे से रखेंगे और जीवन जीने की कला को समझाएंगे, और एक कलाकार जब इन चीज़ों को व्यक्त अपने भाव व्यक्ति भाव व्यक्ति से है ना कम्युनिकेट करेगा, तो शायद कुछ असर हो पाए, लोग उस चीज़ को समझ पाए।
जी।
लेकिन उसके पहले अगेन मैं कहूँगी कि हमें अपने पे उतारना बहुत ज़रूरी है, तभी हम कर पाएंगे।
शुरुआत से करना होगा। <laughs> बहुत बढ़िया। जी, जी, जी। अपने लिए क्या खास लेके जा रही हैं कि अब मैं तो अपनी लाइफ में ये ये करने वाली हूँ जो अब तक नहीं करती थी?
मैं तो बाबा ने जो ज्ञान दिया है वो एकदम हृदय में बसा लिया है, और एक एक पॉइंट टू पॉइंट मैं चाहूँगी कि मैं उस पर प्रैक्टिस शुरू करूं, क्योंकि वो प्रैक्टिस से ही होगा, अभ्यास से ही होगा, वो इस तरीके से नहीं आने वाला है। वो हम जो दीदियों को देखते हैं यहाँ पे, बहनों को देखते हैं जो समर्पित भाव से है, वो एक मिनट का नहीं है। हम लोग आर्टिस्ट हैं, हम भले ही डायलॉग्स दिए जाते हैं और बोल लेते हैं, है ना, लेकिन ये साधना है, ये ज्ञान की साधना कर रहे हैं ये लोग, इतने वर्षों से इसमें चल रहे हैं, मेडिटेट कर रहे हैं, तब इनकी ये मन में पीस आया है, इसीलिए इनका व्यक्तित्व भी ग्लो करता है।
जी, जी।
तो मैं यही करूँगी कोशिश कि भाई हम अपने पे उतारें और उसके बाद दें।
जी।
और बाबा ने एक बहुत अच्छी चीज़ कही है कि हम सब आर्टिस्ट हैं, हम सब एक्टर हैं और इस रंगमंच में अपना किरदार निभाने के लिए आए हैं।
हुँ। <laughs> जी। हुँ, हुँ।
तो पहले तो अभी हम ये सोचते थे कि भैया हम बॉलीवुड हॉलीवुड इधर उधर के आर्टिस्ट हैं, लेकिन अब पता चल गया है कि इस दुनिया में हम एक एक्टर हैं और अपना किरदार निभाने आए। अभी किरदार किस तरीके से निभाना है वो बाबा ने अपने ज्ञान में बहुत प्यार से और बहुत अच्छी तरीके से समझाया है कि कैसे अपने आप को संस्कारवान बनाना है, कैसे अपने आप को प्रैक्टिस और हैबिट से उस साधना में ढालना है।
हाँ। जी। हम्म, हम्म। जी, जी, जी। चलिए, बहुत सुंदर सी बात आप यहाँ से लेके जा रही हैं और ये सबसे अच्छी बात कि शुरुआत मुझे खुद से करनी है ताकि मैं अपने जीवन से दूसरों को सिखा सकूं।
प्रभावित कर।
सचमुच ये तो है ही बात कि जब तक जीवन में खुद नहीं होता, दूसरे उस चीज़ को नहीं सुनते हैं, नहीं समझते हैं। हमारे दर्शकों से आप क्या कहना चाहेंगे? अपने पूरे जीवन का निचोड़ हर एक व्यक्ति चाहता है कि जीवन में सुख हो, शांति हो, सफलता हो, समृद्धि हो। अपने जीवन के अनुभव से और आपने जो यहाँ प्राप्त किया है उस अनुभव से हमारे दर्शकों को क्या सूत्र देना चाहेंगे?
मैं एक ही चीज़ कहना चाहूँगी कि ज़िंदगी है तो जीनी तो पड़ेगी ही। और बाबा ये नहीं कहते हैं कि आप इन चीज़ों में इतना विलीन हो जाइए, लिप्त हो जाइए कि आप अपना गृहस्थ और जीवन छोड़ दीजिए। आपको जीना पड़ेगा और जीना पड़ने के लिए बहुत सारे स्ट्रगल्स आपके लाइफ में आएंगे, आपको उन चीज़ों के लिए भागना पड़ेगा। लेकिन मैं दर्शकों को एक बात कहना चाहूँगी कि जो मैंने यहाँ से सीखा है, लाइफ का एक पार्ट जो है ना, आप स्पिरिचुअल को दीजिए। सोशल ज़रूरी है, मेंटल ज़रूरी है, फिजिकल ज़रूरी है, ये सारे डेवलपमेंट आपको चाहिए जीवन जीने के लिए। लेकिन जब आपने स्पिरिचुअल दे दिया ना, तो वो बैलेंस्ड हो जाएगी आपकी लाइफ और फिर आप जो भी चीज़ करेंगे बहुत अच्छे से करेंगे और उस ज्ञान की प्राप्ति से करेंगे।
जी।
तो आप, मैं यही बोलूँगी कि एक पार्ट अपने लाइफ का स्पिरिचुअल रखिए और brahmakumaris में बाबा की मुरली और ज्ञान को ज़रूर सुने।
जी।
अमल तो तभी कर पाएंगे ना जब हम सुने। तो आप 4 बार, 5 बार, 6 बार उसको आदत बनाएं सुनने की, और जब आप सुनेंगे तो आपको समझ में आने लगेगा और समझ में आने लगेगा तो फिर आप उसको इम्प्लीमेंट कर पाएंगे।
हम्म। हम्म।
कहते हैं ना, पहले श्रवण, मनन, फिर चिंतन कर पाएंगे।
जी।
ये अगर आपने कर लिया तो आपका जीवन सफल हो जाएगा।
बहुत सुंदर, बहुत बहुत शुक्रिया लेखना जी, आपने जीवन का सार हम सबको सुना दिया है। यहाँ आप आई, अपने अनुभव हमारे साथ साझा किए, दिल से बहुत बहुत शुक्रिया।
बहुत बहुत धन्यवाद आपको भी।
Om शांति।
Om Shanti.
मित्रों, जीवन में आध्यात्म कितना ज़रूरी। आप विचार करें, कोई भी भवन बिना नींव के तो नहीं हो सकता, कोई भी वृक्ष बिना जड़ के स्थायी रूप से खड़ा नहीं हो सकता। वही स्थान सचमुच आध्यात्म का हमारे जीवन में है। यदि हम इस नींव की ओर, इस जड़ की ओर ध्यान देंगे तो सचमुच जीवन सुख शांति से, सफलता से परिपूर्ण हो जाएगा। और विडंबना ही है ये कि हम अन्य चीज़ों पर तो ध्यान दे रहे हैं, लेकिन जो मूल चीज़ है उसकी ओर हमारा ध्यान कम हो गया है। हम ज़रूर उसकी ओर ध्यान दें, स्वयं को देखें, अपने रचयिता परमात्मा पिता की ओर देखें, उनसे वो शक्ति, वो प्रकाश हमें प्राप्त होगा जिससे जीवन सचमुच बहुत ही सरल, सहज और आनंद से परिपूर्ण हो जाएगा। ज़रूर इस गहन और मूल बात पर विचार कीजिएगा। एक नए मेहमान के साथ जल्द आपसे पुनः मुलाकात होगी। नमस्कार।